हवा प्रदूषण, जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, मिट्टी प्रदूषण आदि प्रदूषण के प्रकार होते हैं। हम हवा प्रदूषण की जानकारी लेंगे। हवा प्रदूषण नैसर्गिक और मानव निर्मित कारणों से होता है। नैसर्गिक कारणों से ज्वालामुखी का उद्रेक, भूचाल, आंधी, धूल युक्त तूफ़ान, दावानल आदि का समावेश होता है। ज्वालामुखी के उफनने से पत्थर, राख जैसे घनरूप पदार्थ बाहर आते हैं। Hydrogen sulphide, sulphur dioxide, carbon dioxide, ammonium chloride, hydrogen sulphide और धुआँ वातावरण में घुल जाता है। हमारे इर्द गिर्द अनेक सूक्ष्म जंतु निर्माण होते हैं। इनमें से कुछ सूक्ष्म जंतु उपयुक्त होते हैं तो कुछ सूक्ष्म जंतु प्रदूषण निर्माण करने वाले होते हैं। मानव निर्मित कारणों से होने वाले प्रदूषण में औद्योगिकरण, ईंधन का उपयोजन और अणु ऊर्जा निर्माण, अणुस्फोट आदि का समावेश होता है। पत्थर का कोयला, एलपीजी गैस, मिट्टी का तेल, डीजल, पेट्रोल आदि के इस्तेमाल के कारण बड़े स्तर पर प्रदूषण carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen oxide, सीस के संयोग हवा में घुल जाते हैं। वैसे ही लकड़ी जलाने के कारण प्रदूषण होता है। सभी प्रकार के कारखानों को ईंधन की ज़रूरत पड़ती है। इसमें से गंधक के भस्म नाइट्रोजन ऑक्साइड वातावरण में घुल जाते हैं। ऊर्जा निर्मित, स्वास्थ्य, खेती, अन्न सुरक्षितता, कारखानों और अनुसंधान के लिए अणु ऊर्जा की आवश्यकता होती है। अणु ऊर्जा अणुस्फोट करते समय ये किरणोत्सर्गी मूलद्रव्य होने के कारण प्रदूषण होता है। बड़े पैमाने पर होने वाले प्रदूषण के लिए लंदन और पिट्सबर्ग के उदाहरण दिए जाते हैं। प्रदूषण से निकले धुएँ से उस समय 1873 में 700 लोगों की, 1911 में 1150 लोगों की, उन्नीस सौ बावन में 4000 लोगों की मृत्यु हुई है। 1956 में स्वच्छ हवा का कानून बनाया गया। 1930 में मेयूस वैली में प्रदूषण के कारण 600 लोग बीमार पड़े और तिरसठ लोग मर गए। औद्योगिक क्रांति के बाद उत्तर अमेरिका की हवा की गुणवत्ता कम हो गई। कोयले के ज्वलन के कारण हज़ार लोग बीमार पड़े और 20 लोग मर गए। 1960 में न्यूयॉर्क शहर और लॉस एंजलिस शहर ने ऐसे ही प्रदूषण का अनुभव किया था। अभी भारत देश के शहरों की परिस्थिति अत्यंत चिंताजनक है और बड़े पैमाने में हवा प्रदूषण हो रहा है। जागतिक स्तर पर विचार करते हुए चीन और उत्तर अमेरिका के बाद हरित गृह वायु के उत्पादन में भारत तीसरे स्थान पर है।
जागतिक स्वास्थ्य संगठन 2008 से 2017 में किए सर्वेक्षण के अनुसार भारत के कानपुर, फरीदाबाद, गया, वाराणसी, पटना, दिल्ली, लखनऊ नामक शहरों का पहले सत्रह शहरों में समावेश है। आगरा, गुड़गांव, जयपुर जैसे शहरों की हवा प्रदूषित है। हवा प्रदूषण में घर से बाहर का प्रदूषण और घर में ज्वलन के कारण निर्मित प्रदूषण नामक दो प्रकार होते हैं। बाह्य हवा के प्रदूषण में कोयला और पेट्रोलियम के ज्वलन का समावेश होता है। वैसे ही sulphur dioxide, carbon dioxide, chemical vapour, रासायनिक बाफ के ज्वलन का भी समावेश होता है। घरेलू हवा प्रदूषण में गैस, घरेलू उत्पाद और रसायन, गृह निर्माण साहित्य, एस्बेस्टोस, सीसा आदि। उसी तरह तिलची, चूहा मारने के लिए उपयोजित रिपेलेंट आदि का समावेश होता है। इस प्रदूषण का जो असर वनस्पति और प्राणियों पर होता है और हरित गृह परिणाम, जागतिक तापमान बढ़ना, आम्ल वर्षा जैसे परिणाम होते दिखाई पड़ते हैं। प्रदूषण के कारण वनस्पतियों के पत्तों के क्षत बुझ जाते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया मंद हो जाती है, पेड़ का बढ़ना थम जाता है, पत्ते गिरकर पीले बन जाते हैं, प्राणियों के श्वसन पर विपरीत परिणाम होता है, आंखों की जलन होती है। हवा प्रदूषण वनस्पति और प्राणियों पर होता है, ठीक वैसे ही जलवायु पर भी होता है। हम जानते हैं कि जलवायु के स्थितंबर इस स्तर के निचले भाग में ओजोन का स्तर महसूस होता है। ओजोन सजीव सृष्टि का संरक्षण करने वाला वायु है। प्रदूषण के कारण इसे खतरा पहुंचा है। ओजोन यह निसर्गतः तैयार होने वाली वायु है। उसमें ओ के तीन रेणु होते हैं। वो नीले रंग का उग्र गंध होने वाला वायु है। यह वायु वातावरण से आने वाले अतिनील किरणों को रोकने का प्रयत्न करता है। वाहनों से बाहर आने वाला धुआं और कारखानों से बाहर आने वाला धुआं, जिसमें से क्लोरोफ्लोरोकार्बन बाहर आता है और इस कारण ओजोन का स्तर विरल होता जा रहा है। इस कारण अतिनील किरण पृथ्वी तक पहुंचते हैं, इसी कारण से रोगों का प्रमाण बढ़ता जा रहा है। हवा प्रदूषण नैसर्गिक और मानव निर्मित कारणों से होता है। नैसर्गिक कारणों से ज्वालामुखी का उद्रेक, भूचाल, आंधी, धूल युक्त तूफान, दावानल आदि का समावेश होता है। ओजोन यह निसर्गतः तैयार होने वाली वायु है। उसमें ओ के तीन रेणु होते हैं। वो नीले रंग का उग्र गंध होने वाला वायु है। यह वायु वातावरण से आने वाले अतिनील किरणों को रोकने का प्रयत्न करता है।